सब्स्राइब कीजिए टेकिनिग मा यूट्यूब चैनल को और बेल ऐकन दबाईए हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों ये वीडियो बहुत ही खास है मेरे और शायद आपके लिए भी उतनी खास हुई क्योंकि मेरे पास आज है मेरा पहला डिसल आर ये तो आप इस वीडियो को पुरा देखते रिए करने वादे इसी का अन्बॉक्सिंग देखते हैं इसके अंदर क्या कुछ है और आपको एक ठीसलार कैमेर साथ क्या कुछ मिलता है तो विडाओ प्रिश्चिंग इनिटाइ लेट इस टार्टिए तो दोस्तों कि मैं बॉक्स की बात करता हूँ तो यहां पर है कैनोन का मार्ट बना हुआ कैनोन 1500 इसामने लिखा हुआ है और यहां पर दो साल के भी आचेटिर नेट दीए हुई है एक कैमरा बना हुआ है साइड में कुछ इसपेक्स दीए हाँ कैमरा की की का मैरे किसे त mm क्या कुछ है कारेंड किंदर तो दोस्तों इस बॉक्स के पहले है पत्लिया तो अब बात करती इसके अंदर कंटेंट क्या कैया है तो चल्शुर यह इसको फार लेता हूं और इसमें पहले सर लेता हूं सब्सक्राइब का तो चित अग्ची पैकेजिंग काफी अच्छी पैकेजिंग साथ आया थे और ही मेमरी कार्ण अच्छी स्पीड का है 48 MBP इसकी स्पीड आती है इसमें तो अच्छा है चलो अब मेमरी काड लगाते हैं और साथ में इसकी बैटरी भी लगाते हैं कि जोस्तों के नंग है मिलते करना दी में नीजिशे ये ई इसमें इस मैं जूला ने यए लगा सकते हो तो फिस अधनर को इनसर्ट करते हो साथ i ईंसर्ट करते हैं जिसके बैठरी तक हमारा चेमरा ओन हो सके पावर मिल सकते आप बैटरी चार्ज है नहीं पता बैटरी हला कि चार्ज नहीं थी मैंने इसे चार्ज किया उसके बाद मैं लगा रहा हूं तो अभी लगाते हैं बैटरी को और यह हमारा बॉडी डेडी हो गया लेकिन बिना लेंस के तो काम चलेगा नहीं तो लेंस की असेंबली जल्दी से कर लेते हैं बट आप देख से होते हैं काफी अच्छा लगता है भले ही प्लास्टिक बॉडी डिजाइन दिये हुए लेकिन कैमरा काफी सॉलिड और प्रीमियम लगता है मतलब लगता नहीं कि सच में ये प्लास्टिक बॉडी का है कैमरा में लेंस अटेश करने के लापको दोनों उपर फिर मांग दिये हुए है इसकल मैं अलग से गाइड बना दूंग और आप चाहुगत आपको मैं सक्षिन बताओ आपको जरूत है या नहीं कैमरा या फिर आपको डेसला अप्ट आता ही यह भी आप मुझे बता सकते हो तो लेंस कवर को निकालते हैं और चल दिए देखते हैं कि अच्छल में लेंस और कैमरा मिलके कैसे लगते हैं तो यह है ट्राइपॉड मेरा कैमरा मैं आपको एक बड़ आटो फोकस करके दिखाना चा पयर चाजते हैं तो पा थींदे तडियर राकी रीवया अच्छा़ है क्या फुफी जो है क्क रहा है कि Exchange variety ले पा छा इक अच्छी बात कि यह आटो फोकिस सही से कर ले रहे हैं मुझे कोई पॉल्म महीं को ड 가운데 यह बहुत अच्छी फोटोग्राफी के लिए तो नहीं होता बट हाँ आप अगर प्रॉपरली मैनूली ऑपरेट करते हो तो अच्छी खासी फोटोग्राफी और वीडियो ग्राफी कर सकते हो मैं आपको सेंपल अपने इंस्टाग्राम पर शेयर कर दो तो आप मुझे नीचे दी हुए इंस्टाग्राम आईडी पर जाके फॉलो कर सकते हैं यहां पर एक आपको शेटर स्पीड का बटन मिलता है और साथ में एक रिंग मिलते हैं जिसे आप घुमा के मैनूल आटो या फिर वीडियो बगरा मोड पर कर सकते हैं इसकल में आपको अगला गाइड बना दूंगा तो अब यह सिर्फ अन्बॉक्सिंग है आपको कैसा लग रहा है कैमरा आप मुझे कमेंट सेक्षिन बता सकते हैं हलागे मुझे तो काफी अच्छा लगा बिल्कुल नहीं लगता कि यह प्लास्टिक बॉट डिजाइन है और ग्रिफ भी काफी अच्छा है इसका कि अच्छा है